हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे MSA vs DB यानी कि Morrisville Samp Army versus Delhi Bulls की टीम के बीच में जो अबू धाबी T10 का दोस्तों क्वालिफाइड टू खेला जाएगा। क्वालिफाइड टू का मतलब ये है कि भाई देखो इस मैच में दोनों में से जो भी टीम जीतेगी ना वो जाएगी यहाँ पे भाई फाइनल के अंदर अबू धाबी T10 की, और जो टीम हारेगी वो बाहर हो जाएगी। ये चीज़ तो बिल्कुल कन्फर्म है। और दोनों टीम्स का जो परफॉर्मेंस है भाई देखो काफ़ी बढ़िया रहा, तभी ये दोनों टीम्स आपको क्वालिफाइड टू के अंदर देखने को मिल पा रही है। तो आज के मैच में कौन से ग्यारह प्लेयर्स भाई इंपॉर्टेंट रहेंगे जिनके साथ में अपनी ग्यारह प्लेयर की फैंटेसी टीम बनाई जा सकती है, कौन से प्लेयर आज के मैच की कैप्टनसी या फिर वाइस कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शंस रहेंगे। अब देखो ये 10 ओवर का मैच है, ना कि ये 20 ओवर या फिर भैया 50 ओवर का मैच है। और 10 ओवर के मैच में आपके जो टीम सिलेक्शन की अप्रोच रहेगी वो थोड़ा सा डिफरेंट रहेगी टी ट्वेंटी मैचेस या फिर ओडीआई मैचेस के कंपेरिजन में। तो टी टेन मैच में किस प्रकार टीम सिलेक्शन करना भाई, किस अप्रोच के साथ में आप लोग उतर सकते हो अपनी ग्यारह प्लेयर की फैंटेसी टीम के अंदर, वो सारी चीज़ें आपके साथ में कवर करूंगा। आज के मैच में ट्रम्प कार्ड ऑप्शन कौन से प्लेयर हो सकते हैं, कहाँ आपको बड़े रिस्क उठाने, कहाँ आपको रिस्क नहीं उठाने, ये चीज़ भी आपको समझनी पड़ेगी। तो वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी अगर आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करना चाहते हो, ठीक है। दूसरी चीज भाई आज के मैच की Pitch Report कितनी रहेगी, मतलब क्या Pitch Report आपको देखने को मिलेगी, एवरेज स्कोर कितना हो सकता है, फास्ट ने कितने विकेट लिए, स्पिन ने कितने लिए, सारी चीजें आपके साथ में शेयर करूंगा। और दोनों टीम्स की जो लाइनअप है एक तरीके से वो देखने के बाद आपको ये भी क्लियर कर दूंगा कि आज के मैच में कौन सी टीम आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिल सकती है। तो पूरा वीडियो देखेगा, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी। लेकिन फिर से एक बार रिपीट कर दूं, MSA vs DB के बीच में ये अबू धाबी T10 का दोस्तों क्वालिफाइड टू खेला जाएगा। वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले बस छोटी सी रिक्वेस्ट है, सबसे पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। बाकी Telegram Channel का जो लिंक है वो आपको नीचे वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, जरूर आप लोग ज्वाइन करिएगा, क्योंकि टॉस होने के बाद कोई भी अपडेट्स होती है फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंज किया जाएगा या फिर जो भी फाइनल टीम रहेगी टॉस होने के बाद आपको जरूर टेलीग्राम पे अपडेट किया जाएगा। तो कमेंट सेक्शन में लिंक है दोस्तों, सिंपली जाइए। सबसे पहले तो आप लोग भाई Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। मैच की बात करते हैं भाई MSA vs DB के बीच खेला जाएगा। पहले Pitch Report पे चलते हैं, मोटा मोटा पिच के बारे में बता दूं और उसके बाद में फिर हम लोग आएंगे भाई लौट के अपने टीम सेक्शन पे। तो सबसे पहले वेन्यू की बात करें, शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। अब देखो इस अबू धाबी T10 के जितने भी मैच हुए ना सारे इसी वेन्यू पे खेले गए। उनमें क्या चीजें हुई, किसी मैच में देखो रन एक सौ साठ के आसपास भी बने, एक सौ चालीस के आसपास भी बने, इवन अस्सी नब्बे तक भी काफी टीम्स के पारियां यहाँ पे हमें सिमटती हुई दिखी है। तो डिपेंड ये करता है कि टीम के अंदर बैटिंग जो डिपार्टमेंट है वो किस प्रकार का है। अगर टीम में थोड़ा ढंग का बैटिंग डिपार्टमेंट रहेगा ना तो एक सौ दस से एक सौ बीस का एवरेज स्कोर आप लोग मान के चल सकते हो। और ये दस ओवर का मैच है, कोई बीस ओवर का मैच नहीं है। अगर किसी टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ बीस के आसपास भी स्कोर कर दिया ना भाई टी टेन में, वो एक बढ़िया टोटल है। और सेकंड बैटिंग इतने बड़े मैच में जो कि क्वालिफाइड टू मैच है, चेजिंग में थोड़ा सा प्रेशर भी महसूस कर सकती है। तो मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में जो बात रहेगी दोनों टीम्स की बैटिंग को देखते हुए तो शायद एक सौ दस से एक सौ बीस का जो स्कोर है ना वो एक एवरेज स्कोर आप लोग मान के चलो। मतलब जो भी टीम पहले बल्लेबाजी करने आएगी इतना स्कोर करना पड़ेगा अगर अपने लिए मैच को बनाए रखना है। और इससे अगर कम स्कोर बना, मान लीजिए सौ नब्बे के आसपास अगर कोई पारी यहाँ पे सिमटती है भाई, वो टीम शायद यहाँ पे डिफेंड नहीं कर पाएगी, ये मैं आपको पहले क्लियर कर दूं, ठीक है। तो दोनों टीम्स के बैटिंग को देखते हुए एक सौ दस एक सौ बीस यहाँ का एवरेज स्कोर है, दो चार पांच रन ऊपर नीचे हो सकते हैं, देखो वो एक अलग चीज रहेगी, ठीक है। ओवरऑल बता दूं एक सौ दस मैच अब तक खेले जा चुके, फर्स्ट बैटिंग का 45 परसेंट विन परसेंटेज है, सेकंड बैटिंग का 55 परसेंट है। मैं देखो 10 परसेंट के बेस पे ये नहीं कहूँगा कि सेकंड बैटिंग को ज़्यादा एडवांटेज है, जो टीम अच्छा खेलेगी वो मैच जीत के जाएगी। विकेट की साइड से सेम सपोर्ट आपको दिखेगा, उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज़ एवरेज जो स्कोर है नॉर्मली 110 के आसपास इस वेन्यू का, और इस मैच में खासकर मैंने बता दिया 110 से 120 एवरेज स्कोर आप लोग मान के अपना टीम सेलेक्शन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे जो बड़ा टोटल इस वेन्यू पे बना दस ओवर के मैच में वो था भाई वन यानी कि एक रन का, और जो सबसे कम टोटल बना है अब तक वो है भैया केवल इकतीस रन का, ठीक है। लेकिन जो सबसे बड़ा टारगेट जो डिफेंड यहाँ पे करा गया है दोस्तों एक सौ इकतीस रन यहाँ पे डिफेंड करे गए हैं, ये भी मैं आपको क्लियर करते हुए चलूँ, ठीक है। और उसके बाद में बात करेंगे दोस्तों पिछले तीन मैच की इस वेन्यू पे, तो पिछले तीन मैच में से देखोगे भाई लास्ट मैच में दिल्ली बुल्स की जो टीम थी यानी कि डिब्बी की जो टीम थी जो आपको इस मैच में भी दिख रही है भाई, वो टीम देखो लास्ट मैच करके आई थी एक सौ अट्ठावन रन पहले बैटिंग में, जो कि इस वेन्यू का सबसे बड़ा टोटल है दस ओवर के मैच में, ध्यान रखिए, ठीक है। लेकिन जब अबू धाबी टीम ने चेज करने उतरी तो एक सौ सोलह के टारगेट तक तो एटलीस्ट वो टीम भी गई थी, तो भाई पड़ गिर के एक सौ बीस तक का स्कोर यहाँ पे आप लोग डेफिनेटली एक बढ़िया टोटल मान लो। और डिब्बी की टीम लास्ट मैच में तो भाई पहले बैटिंग करते हुए बयालीस रन के साथ में जीत के आई। सेकंड एंड लास्ट मैच की बात करें वो टीम चेज करके जीत के आई है। और थर्ड मैच की बात करूँ जो कि क्वालिफायर वन इस वेन्यू पे खेला गया था, उसमें भी देखोगे तो भाई 147 रन बनाए थे फर्स्ट बैटिंग टीम ने। सेकंड बैटिंग एमएसए ने करी थी, वो भी टीम 102 के स्कोर तक गई थी। तो 110 120 मेरे हिसाब से डेफिनेटली एक बढ़िया टोटल आपको देखने को मिल सकता है। फास्ट और स्पिन की बात करेंगे दोस्तों तो टोटल पिछले पांच टी टेन के मैचेस में यहाँ पे पैंतालीस विकेट गिरे, सत्ताईस फास्ट ने अठारह स्पिन ने निकाले। स्पिन फास्ट देखो दस ओवर के मैच में मैं इक्वल बोल के चलूंगा भाई, किसी को भी कितने भी विकेट मिलकर जा सकते हैं, क्योंकि दस ओवर का मैच है, जो भी बल्लेबाज आएगा भाई हार्ड हिटिंग करेगा, चाहे वो स्पिन हो सामने चाहे वो पेस हो, भाई विकेट यहाँ पे किसी को भी मिल सकता है, ये मैं आपको पहले क्लियर कर दूं। बट दूसरी चीज़ बता दूं, विकेट की साइड से आपको सेम सपोर्ट दिखेगा, ऐसा नहीं है कि भाई पिच में बहुत ही आपको टर्न जैसा कुछ देखने को मिलेगा कि भाई गेंद पड़ के बल्लेबाज से दूरी भाग जाएगी तो थोड़ा बैटिंग डिफिकल्ट हो सकती है, वो चीज़ें नहीं है। बल्लेबाज हिटिंग करेगा, चाहे स्पिन हो सामने चाहे फास्ट हो, भाई विकेट किसी को भी मिल सकते हैं। तो दोनों साइड आप लोग अपने हिसाब से बेस्ट प्लेयर पिक कर सकते हो, गेंदबाजी में कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे भी एवरेज स्कोर 120 मेंशन है और मैंने भी आपको कितना बोला 110 120 एवरेज स्कोर इस मैन का आप लोग मान के चलिए, ठीक है, इस मैच का मेनली। बाकी हेड टू हेड की बात कर ले तो पाँच साल में दोनों टीम्स के बीच में तीन ही मैच हुए अब तक, बाकी तीनों मैच यहाँ पे एमएससी की टीम जीत के आई है। लास्ट मैच जो हुआ था भाई दोनों टीम्स के बीच में वो भी एमएसए ने जीत के आई थी, ठीक है, तो ये भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो पिच के बारे में आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अभी हम लोग लौटते हैं फाइनली अपने टीम सेक्शन में। विकेट कीपिंग सेक्शन में एंड्रेस गोस, टॉम बेंटन दो विकल्प आपके पास में है। सबसे पहले तो देखो मैं टॉम बेंटन को पिक करूंगा, ये तो बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। एंड्रेस गोस का सिलेक्शन में देखोगे 86% है, जा सकते हो इनके साथ में भी कोई दिक्कत नहीं है, वन डाउन बल्लेबाजी करेंगे अगर मैं एंड्रेस गोस की बात करूं। अच्छे प्लेयर है नॉर्मली बता दूं, लेकिन भाई उतने भरोसे वाले प्लेयर आप लोग नहीं कह सकते जितना कि आप लोग बिलीव कर सकते हो यहाँ पे किसके ऊपर भाई टॉम बेंटन के ऊपर, ठीक है।
सबसे पहले मैं गोस की बात करूँगा दोस्तों, लास्ट मैच में चौदह गेंद में बाईस करे थे, सात मैच में एक सौ छियासठ run Abu Dhabi T ten में ये कर चुके हैं, साढ़े इकतालीस के आसपास एवरेज है, मतलब फॉर्म इनकी भी बढ़िया रही है। लेकिन अगर मैं दूसरी साइड बात करूँ ना भाई टॉम बेंटन की, यार ये प्लेयर मुझे सबसे बड़ा पसंद आता है, ठीक है, चाहे बीस ओवर का मैच हो चाहे दस ओवर का मैच हो, पचास ओवर के मैच में नॉर्मली ये उतना अच्छा नहीं करता, लेकिन जितना कि भाई टी टेन या फिर टी ट्वेंटी में कर सकता है। लास्ट मैच छब्बीस गेंद में तिहत्तर रन की पारी, किस लेवल की hard hitting. Second last match भी बाईस में पचास मार के आया, भाई साहब गजब का प्लेयर है, मैं आपको पहले क्लियर कर दूं। नौ मैच में दो सौ चौंसठ रन कर चुका है, तैंतीस के आसपास एवरेज है। मैं सबसे पहले तो रखूंगा टॉम बेंटन को। अकॉर्डिंग टू बैटिंग ऑर्डर आप लोग एंड्रस गोस को भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये दस ओवर का मैच है ना कि भाई बीस ओवर का। टॉप के चार ही प्लेयर आपके लिए बैटिंग से इंपॉर्टेंट रहेंगे और टॉप के चार पांच प्लेयर में से ही किसी ना किसी के बल्ले से आपको तगड़ी पारी आती हुई दिखेगी। तो अकॉर्डिंग टू बैटिंग ऑर्डर आप लोग एंड्रस गोस के साथ में सेफली जा सकते हो, उसमें कोई डाउट नहीं है, फॉर्म अच्छी रही है, वो भी आपके सामने क्लियर है। बैटिंग ऑर्डर मैंने बता दिया वन डाउन, बाकी मैं फिलहाल रखूंगा टॉम बेंटन को। बाद में आएंगे एक बार एंड्रस गोस में, पिक करना है नहीं करना, उससे पहले हम लोग चलते हैं एक बार बैटिंग सेक्शन में। Faf du Plessis important, James Vince important, Rovman Powell important, तीनों प्लेयर टॉप क्वालिटी फॉर्म आपको दिखा चुके हैं। फाफ डु प्लेसी जो कि करेंगे भाई एमएसए की टीम के साइड से ओपनिंग नहीं छोड़ सकते, आपको भी पता है किस लेवल के प्लेयर हैं और ओपनिंग कर रहे हैं सबसे बड़ा प्लस पॉइंट दस ओवर के मैच में, तो यही मान के चलिए, ठीक है। बाकी जो फॉर्म रही है फाफ डु प्लेसी की सात मैच में दो सौ बाईस रन है, मतलब ठीक ठाक फॉर्म कह सकते हो, चौवालीस के आसपास एवरेज आपको मिल जाएगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस पे ले सकते हो। जेम्स विंस की फॉर्म बढ़िया रही है, James Vince T ten T twenty के काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ओपनिंग करते हो आपको दिल्ली बुल्स की टीम की साइड से दिखने वाले दोस्तों। और अब तक अगर फॉर्म की बात करूँ, आठ मैच खेल के दो सौ छह रन है, मतलब उन्होंने एवरेज ठीक ठाक फॉर्म कह सकते हो, पच्चीस का एवरेज है। अच्छे प्लेयर है, जरूर टीम में बैक करो, क्योंकि एक तो ओपनिंग करेंगे भाई सबसे बड़ा प्लस पॉइंट दस ओवर के मैच में। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की सेफ ऑप्शन ना कह के मैं आपको कह सकता हूँ कि भाई यूनिक में आप लोग जरूर इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में बात आएगी दोस्तों रोमन पोवेल की। रोमन पोवेल जो कि एक वेस्ट इंडियन प्लेयर है और वेस्ट इंडीज के प्लेयर छोटे फॉर्मेट में क्या कर सकते हैं भाई आपको भी पता है। मे भी आपको ये सेकंड डाउन के आसपास बैटिंग करता हुआ दिखे या फिर टीम के कैप्टन है तो हो सकता है भाई वन डाउन भी आ जाए, वो इनके खुद के ऊपर डिपेंड करता है। फॉर्म जो रही है वो थोड़ा सा मैं खराब ही कहूँगा, उतनी अच्छी नहीं है क्योंकि नौ मैच में केवल एक सौ अट्ठावन रन है, बट इतने छोटे फॉर्मेट में अगर मान लीजिए पच्चीस तीस रन भी कर देना भाई वो भी एक बड़ा इंपैक्ट छोड़ के जा सकते हैं। तो I think यहाँ पे रोमन पोवेल को आप लोग सेफ ही ऑप्शन में कह के चल सकते हो, ठीक है। उसके बाद में चरित असलंका जो कि एज ए सब्सटीट्यूट खेले थे लास्ट मैच, अब ये सब्सटीट्यूट वाली सबसे बड़ी दिक्कत है भाई दस ओवर के मैच में, ठीक है। एक प्लेयर बाहर जाएगा एक प्लेयर अंदर आएगा, वो सबसे बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होता है, किसको टीम रखेगी किसको बाहर करेगी, सब्सटीट्यूट वाला प्लेयर पिक करना चाहिए नहीं करना चाहिए, वो मैं आपको देखो टॉस के बाद क्लियर करूंगा, क्योंकि टॉस होने के बाद जब लाइनअप्स आएगी कौन सी team first batting second batting कर रही है उसी हिसाब से देखो एक्चुअल बताया जाएगा कि भाई एक तो टीम किसका यूज़ कर सकती है एज ए सब्सटीट्यूट, ठीक है। तो वो चीज़ तो मैं आपको टेलीग्राम पे ही क्लियर कर पाऊंगा, क्योंकि जब तक लाइनअप्स नहीं आएंगी, दूसरा जब तक भाई ये डिसाइड नहीं होगा कि कौन सी टीम पहले बल्लेबाजी सेकंड बल्लेबाजी कर रही है, उसके बिना सब्सटीट्यूट प्लेयर को पिक करना नहीं करना भाई वो बताना थोड़ा डिफिकल्ट है। मैं आपको ये चीज़ें क्लियर कर दूँ, ठीक है। बाकी चरित असलंका की फॉर्म छः मैच में केवल इक्यासी रन है, उतनी अच्छी है नहीं। एस खान फिलहाल छोड़ दो। जेरोम टेलर की अगर बात करेंगे दोस्तों, सेकंड डाउन पर बल्लेबाजी करने वाले प्लेयर हैं।
अकॉर्डिंग टू लास्ट मैच रखो अपनी टीम में रख लो, बाकी जो फॉर्म रही है वो तो देखो अभी तक उतनी बढ़िया देखने को नहीं मिली। लास्ट मैच जरूर चौदह गेंद में पच्चीस करके आई है, छः मैच में टोटल अट्ठासी रन है। फिलहाल मैं अवॉइड रख रहा हूँ। टिम डेविड जैसे प्लेयर को टीम क्यों ऊपर क्यों नीचे खिला रही है मुझे वो नहीं समझ आता। देखो यार इतने छोटे फॉर्मेट में जहाँ केवल दस ओवर का मैच है और टीम डेविड जैसे जो प्लेयर है ना ये तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर होते हैं भाई, और इनकी वैल्यू इन्हीं मैचेज में ज़्यादा होती है। अब टीम इनको थर्ड डाउन खिला के एस खान को क्यों इन्होंने ओपन ऊपर खिलाया मुझे वो चीज़ नहीं समझ आई। बाकी आठ मैच में एक सौ उनतीस रन ये कर चुके हैं, फोर्टी थ्री के आसपास एवरेज है। अब थोड़ा नीचे खेल रहे हैं दस ओवर के मैच में, अगर छः सात ओवर के बाद बैटिंग आ रही है तो आप लोग कितनी बड़ी पारी की एक्सपेक्टेशंस कर सकते हो। बीस पच्चीस कर जाए भाई वो, वो भी अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी, ठीक है। अगर आपको चालीस पचास साठ रन की पारी चाहिए ना तो टॉप के तीन प्लेयर में से ही चाहिए। नीचे वाले प्लेयर भाई उतनी लंबी पारी आपके लिए खेल के नहीं जाएंगे, ये मैं आपको पहले के लिए कर दूँ दस ओवर के मैच में, ठीक है। फिलहाल मैं टिम डेविड को नहीं रख रहा हूँ, नीचे कुछ खास ऑप्शन नहीं है तो Faf du Plessis, James Vince, Rovman Powell के साथ में मैं बैक करूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन में करीम जन्नत है भाई साहब, देखो बैटिंग बॉलिंग आपको दोनों मिलेगी करीम जन्नत की साइड से, लेकिन बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ ना तो थर्ड डाउन के आसपास जाएगा, बस वो आप लोग थोड़ा सा चीज़ ध्यान में रखिएगा क्योंकि अफगानिस्तानी प्लेयर है, बैटिंग कर सकते हैं भाई साहब, उसमें कोई डाउट नहीं है। छः मैच में तिरपन रन है, उतना अच्छा फॉर्म नहीं है। क्यों नहीं है फॉर्म उतना अच्छा बैटिंग के हिसाब से? क्योंकि नीचे बैटिंग करते हैं ना, मतलब थर्ड डाउन अगर बैटिंग मिल रही है दस ओवर के मैच में तो कितनी ही बड़ी पारी की आप लोग उम्मीद कर सकते हो। वही रीजन है कि अब तक बैटिंग में उतना ज़्यादा इंपैक्ट नहीं छोड़ पाए। बाकी सात मैच में चार विकेट है तो गेंदबाजी प्रॉपर मिलेगी, पिछले दो मैच से विकेटलेस भी रहे हैं तो ये भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। इमाद वसीम मेरे फेवरेट प्लेयर, बैटिंग अच्छी कर सकते हैं, गेंदबाजी अच्छी कर सकते हैं। बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ फोर्थ डाउन के आसपास जाएगा तो अगर आ जाए बैटिंग हिटिंग कर सकते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन शायद उतने ज़्यादा रन ना कर पाए। छः मैच में विकेट भी सिर्फ दो नाम है तो फॉर्म फिलहाल थोड़ा सा खराब चल रही है, लेकिन गेम चेंजर प्लेयर हो सकते हैं अगर टीम पूरे दो ओवर इनसे गेंदबाजी करवा दे तो, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। मतलब जीएल की टीम में आज के मैच में ट्राई कर सकते हो। रोहन मुस्तफ़ा फिलहाल नहीं रखूंगा ना आपको सजेस्ट करूंगा क्योंकि बैटिंग थोड़ा नीचे जाएगी, अगर ऊपर से बहुत ही बुरा कोलैप्स कर दे एमएसए की टीम तो ही भाई एक अलग चीज़ है, अदरवाइज उतना आप लोग एक्सपेक्टेशंस नहीं करोगे। शादाब खान को टीम ने लास्ट मैच में करवाई वन डाउन बल्लेबाजी, इसलिए मैंने बोला था कि टिम डेविड जैसे प्लेयर को नीचे करके आप लोग शादाब खान जैसे प्लेयर को भाई दस ओवर जैसे छोटे फॉर्मेट में ऊपर खिला रहे हो तो वो तो देखो प्लेयर को एक तरीके से ना खराब करने वाली चीज़ हो गई, ठीक है। क्योंकि यार एक प्रॉपर बल्लेबाज को आप लोग नीचे रख रहे हो जो कि शादाब खान से हर हाल में तगड़ा खेल के जा सकते हैं, लेकिन फिर भी ऊपर शादाब से बैटिंग करवाई गई, वो चीज़ मेरी समझ से बाहर है। कर सकते हैं बैटिंग, उसमें डाउट नहीं है, लेकिन भाई फिर भी अगर एक प्रॉपर तरीके से देखा जाए तो टिम डेविड इनसे ज़्यादा इंपैक्टफुल हो सकते हैं। अब वो तो टीम सोचे किस प्रकार से सोच के चलती। बाकी शादाब के बारे में बता दूं, सात मैच में बहत्तर रन से दोस्तों गेंदबाजी की बात करें, तीन मैच में गेंदबाजी मिली है, चार विकेट इनके नाम है, ले सकते हो क्योंकि लास्ट मैच टीम ने थोड़ा ऊपर बल्लेबाजी भी करवाई है। उसके बाद में एन चौधरी की बात करें, बैटिंग थोड़ा सा नीचे जा रही है तो उतना इंपैक्टफुल पारी की उम्मीद रहेगी नहीं। फैबियन एलन अच्छे प्लेयर है, नो डाउट, गेंदबाजी प्रॉपर मिले दो ओवर तो विकेट टेकिंग गेंदबाज हो सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच टीम ने सिंगल ओवर भी नहीं करवाया, अब उसके चलते मैं फिलहाल नहीं रखूंगा। बाकी इस मैच में अगर टीम करवा दे गेंदबाजी तो भाई देखो मेरी समझ से वो चीज़ें थोड़ा परे चली जाएंगी, क्योंकि किसको मिल जाएंगे ओवर किसको कट हो जाएंगे वो तो कैप्टन पे ही डिपेंड करता है, ठीक है।
फिलहाल करीम जन्नत, रोहन यहाँ पे शादाब खान को रखूँगा, ले सकते हो इमाद वसीम को, ये आपके लिए थोड़ा डिफरेंट हो सकते हैं बस, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में उसके बाद में सबसे पहले आएंगे भाई ए हमजा होटेक, जिसके बाद में आएंगे वो एम इकबाल बूटा, ठीक है, मोहित रोहित, एम रोहित खान को ट्राई कर सकते हो। उदाना एक बढ़िया प्लेयर है, ठीक है, उदाना आपके लिए गेम चेंजर हो सकते हैं, ये ध्यान रखो, बाद में बताऊंगा। पहले फजल फरूकी, ये तो सेफ है, इनके दो ओवर तो कन्फर्म मान लो, टीम सब्सिट्यूट में इनका यूज़ तो करने वाली है डेफिनेटली, उसमें भाई साहब दूर दूर तक कोई डाउट नहीं है। सबसे पहले एमएसए की साइड से बात करें ए हमजा की, ए हमजा ने अब तक जो फॉर्म रही है वो बढ़िया दिखाई है, दो ओवर आपको कंफर्म मिलेंगे, स्पिन गेंदबाज है। और गेंदबाजी की अगर बात करें अब तक आठ मैच में नौ विकेट है, मतलब कमाल की परफॉर्मेंस। उसके बाद में डिब्बी की साइड से एम इकबाल की अगर बात करें तो पॉइंट देख के भी आप लोग शायद अंदाजा लगा पाओगे कि भाई किस प्रकार की इनकी फॉर्म रही है, ठीक है। और अब तक जो फॉर्म रही है ना वो गजब की तो है ही, उसी वजह से जो सिलेक्शन है भाई आपको इतना देखने को मिल पा रहा है, उसमें तो कोई डाउट है नहीं। आठ मैच में बारह विकेट इनके नाम है, तो थोड़ा फोकस करिए। दोनों प्लेयर भाई साहब गजब की फॉर्म ऑलरेडी दिखा चुके हैं। एक बार थोड़ा नीचे आएंगे तो फजल हक फरूकी, ठीक है, और पूरे दो ओवर इनके ये आप लोग कंफर्म मान के चलो, उसमें तो कोई डाउट है नहीं, पूरे दो ओवर मिलेंगे इस मैच में, विकेट मिले ना मिले वो एक अलग चीज़ हो जाएगी, लेकिन छोड़ने का मतलब नहीं बनता। नौ मैच में ग्यारह विकेट है, क्योंकि सबसे पहले वो प्लेयर पकड़ो ना भाई जो दो ओवर पूरे करके जाए, जिसके ओवर कट हो सकते हैं उनके ऊपर बाद में डिस्कशन कर लेंगे। यहाँ से एक बार बात करूँ मैं किसके बारे में भाई, एम रोहित खान के बारे में, क्योंकि दिल्ली बुल्स की जो गेंदबाजी है ना मुझे वो एक्चुअल में थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग जरूर दिख रही है। तो सबसे पहले बात करूँ एम रोहित की, एम रोहित ने भी अच्छी गेंदबाजी करवाई है, ठीक है। अब आप लोग उनके, मैं आपको एक बार इनकी फॉर्म बता दूं, नौ मैच में इनके नाम भी आठ विकेट है, मतलब ये जो तीन चार प्लेयर आपको दिख रहे हैं ना, ये वो प्लेयर है जो अब तक देखोगे आठ नौ दस बारह विकेट निकाल के लेके गए इस पूरे सीजन के अंदर, ठीक है। तो इस वजह से, और दूसरी चीज़ की भाई ये दो दो ओवर कंप्लीट भी कर रहे हैं, वो भी सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, क्योंकि इतने छोटे फॉर्मेट में अगर कोई प्लेयर आपको पूरे ओवर करके दे रहा है ना तो उससे बड़ी कोई चीज़ आपके लिए नहीं हो सकती है। उसके बाद बात करें भाई इसरू उदाना की, सात मैच में गेंदबाजी करी है, दो विकेट इनके नाम है, बट ये प्लेयर आपके लिए कहीं ना कहीं गेम चेंजर हो सकता है, क्योंकि देखो एक ये स्लोअर वंस का बढ़िया यूज करता है, सबसे बड़ी चीज़ डेथ में कम से कम एक ओवर मान के चलो डालने जरूर आएगा। अब तक उतना अच्छा फॉर्म नहीं है, मे बी भाई बड़े मैच में बड़ा इंपैक्ट छोड़ के चला जाए तो भाई एज ए डिफरेंशियल जाके ट्राई कर सकते हो, बैटिंग बैकअप ही अच्छा दे सकता है वो भी आपको बता दूं, बट छोटा फॉर्मेट है तो शायद बैटिंग की उतनी एक्सपेक्टेशंस आप लोग करके तो नहीं चलोगे। गेंदबाजी में इस मैच में उम्मीद कर लो बस वो आपके लिए चीज़ शायद थोड़ा प्लस पॉइंट चली जाए। काइस अहमद एक अच्छे स्पिन गेंदबाज है, लेकिन फिलहाल मैं नहीं रख रहा हूँ क्योंकि नॉर्मली ये उतने अच्छे गेंदबाजी करके भाई विकेट्स निकालते कम है और पिटाई ज़्यादा होती है, ठीक है। अशरफ की बात करें, है बढ़िया गेंदबाज, लेकिन फिलहाल बाकी के प्लेयर के कंपैरिजन में इनको मैं नहीं रखूंगा। उसके बाद में नीचे आएंगे जाहिद सैम कुक, सैम कुक को इनको आप लोग एज ए डिफरेंशियल जाके अगर ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो दिल्ली बुल्स के साइड से, ठीक है, क्योंकि नॉर्मली पाँच छः गेंदबाजों के साथ में ही उतरेगी टीम्स भाई, उसमें कोई डाउट नहीं है। और अगर मैं सैम कुक की बात करूं दिल्ली का दिल्ली बुल्स की टीम की साइड से एक्चुअल में, तो भाई पाँच मैच में चार विकेट है, ठीक है। उसके बाद में बात करें सलमान इरशाद की, और भाई इनकी जो फॉर्म रही है दिल्ली बुल्स के लिए, मैंने आपको क्या बोला कि जो दिल्ली बुल्स की गेंदबाजी है वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग मुझे दिख रही है। आठ मैच में सात विकेट इनके नाम है। तो दिल्ली बुल्स के पास में ऑप्शन अभी भी काफ़ी अवेलेबल, आप लोग कुक के साथ में जा सकते हो, इरशाद के साथ में जा सकते हो। लास्ट मैच में बता दूं सिर्फ मेन पांच ही गेंदबाजों का यूज करा था दिल्ली बुल्स की टीम ने, मतलब हर गेंदबाज ने दो दो ओवर डाले थे, ये ध्यान रखो। तो कुक और इरशाद भी आपके लिए डिफरेंशियल हो सकते हैं, जरूरी नहीं आपको हाई सिलेक्शन जाके ही टीम सेलेक्ट करनी है। ये प्लेयर भी आपके लिए ना विकेट निकाल सकते हैं भाई साहब, उसमें डाउट नहीं है। पूरे दो दो ओवर ये भी करके जाएंगे, पूरे दो ओवर वो गेंदबाज भी करेंगे जिन्होंने अब तक अच्छी करी है गेंदबाजी। मे भी इस मैच में वो विकेटलेस चले जाए, ये विकेट निकाल दे, तो थोड़ा ध्यान रखिए। डिफरेंशियल पिक में आप लोग इनके साथ में भी जा सकते हो, कोई इशू नहीं है। अब जाके फाइनली मैं यहाँ से पिक कर रहा हूँ एंड्रस गोस को। तो मेरी अब जो ग्यारह प्लेयर की टीम है वो बन चुकी है, जो कि मैं एक बार आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ सबसे पहले तो भाई देखो सेफ ऑप्शन में फाफ डु प्लेसी है, टॉम बेंटन के साथ में जा सकते हो, जेम्स विंस एक बढ़िया विकल्प है, शदाब खान के साथ बैक कर सकते हो। ये चार प्लेयर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की सेफ विकल्प। इन्हीं के अलावा डिफरेंशियली अगर आपको जाना है तो आपके पास में गेंदबाजी सेक्शन से फजल हक फरूकी, ए हमजा होटेक ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करी है, भुट्टा ने बढ़िया गेंदबाजी करी, तो गेंदबाजी सेक्शन से या फिर रोमन पोवेल जैसे प्लेयर को एज ए डिफरेंशियल जाके कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस पे ले सकते हो। लेकिन रोटेशंस कहाँ करोगे वो मैंने आपको बता दिया। गेंदबाजी सेक्शन में अभी भी दो तीन आपके पास में बेहतर विकल्प बचे हैं भाई, उनमें से किसी भी प्लेयर को आप लोग बैक करके चल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ये ग्यारह प्लेयर की डेमो टीम है, अकॉर्डिंग टू टॉस चेंज करना पड़ेगा। Telegram Channel पर आपको अपडेट कर दूंगा, कमेंट सेक्शन में लिंक ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि भाई वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आए तो दोस्त वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा, आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोज आपको मिस नहीं करने। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।